मानसून सत्र आज से शुरू हो रहा था। प्रधानमंत्री narendra modi ने अपने अभिभाषण में कहा कि हर मुद्दे पे चाहे पक्ष हो या विपक्ष हो चर्चा की जाएगी, लेकिन विपक्ष लगातार मणिपुर हिंसा को लेकर आक्रोश है, बड़े-बड़े सवाल खड़े कर रहे हैं। इन्हीं सब मुद्दों पर लेकर BJP सांसद रामपुर से घनश्याम सिंह लोधी जी मौजूद। सर, विपक्ष लगातार मणिपुर हिंसा को लेकर सवाल खड़े कर रहा है, उसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, विपक्ष का रवैया पिछले भी देखा होगा आपने, और आज फिर वही रवैये पे अड़ा है विपक्ष। सरकार जब चाह रही है इस पर कोई बहस हो तो है ना, आप बहस में आइए, जनता के जो मुद्दे हैं सदन में लेके आइए, लेकिन विपक्ष नहीं चाहता कि इससे सदन चले। पिछली एक डेढ़ से एक सवा महीना इसी चक्कर में पूरा कार्रवाई सब खत्म कर दी थी, और मेरे ख्याल से अब भी यही चाह रहा है कि कोई सदन की कार्रवाई ना हो। और अगर कोई समस्या है, कोई अगर आपके पास कोई अगर जनता के प्रति विकल्प है तो जनता सदन में आइए, उस पर चर्चा करते हैं हम आमने सामने बैठ के। लेकिन कुछ हो जब तो जनता विपक्ष के पास कुछ है ही नहीं, ना जनता के लिए कुछ कहने के लिए है, लेकिन अपने स्वार्थ के लिए आज की तारीख में पार्टी एक दूसरे को जुड़ रही है, क्योंकि जो भी दल हैं, छब्बीस छब्बीस दलों का जो भी गठबंधन बना है इनका, और उसका नाम भी इन्होंने चेंज किया है, तो इंडिया का नाम तो पहले से ही इंडिया था, और मेरे ख्याल से उसी नाम से फिर राजनीति शुरू की है। लेकिन इसमें नहीं होना चाहिए कि देश के ऊपर जो नाम है उसको अपनी राजनीति करें, क्योंकि छींटाकशी होती है, हर दल करता है एक दूसरे के, लेकिन उसमें इंडिया को लिप्त किया जाए तो इसमें नाम चेंज होना चाहिए पहली बात तो। और अपना दल है, बहुत सारे नाम है, किसी का दल रख लीजिए, और नाम बदलने से मेरे ख्याल से किसी को सत्ता हासिल नहीं हो जाएगी जब तक जनता नहीं चाहेगी। 140 करोड़ जनता ने ठान लिया है, मान लिया है कि माननीय जी, माननीय modi जी को तीसरी बार देश का प्रधानमंत्री बनाना है।
सर, विपक्ष ये भी कह रहा है कि हम सरकार से महंगाई के मुद्दे पर हो, जीएसटी के मुद्दे पर, यूसीसी मुद्दे पर चर्चा करेंगे। क्या विपक्ष लगातार सरकार भागने की कोशिश कर रही है क्या विपक्ष से?
नहीं, कहाँ भाग रहे, सदन चले जब तो चर्चा हो, जब सदन चलने ही नहीं दे रहे हो आप, और विपक्ष ने पूरा हो आते ही हंगामा शुरू कर दिया, तो भागना तो जब होता है जब कि सदन अगर चल रहा है और आप हम जवाब नहीं दे पा रहे हैं उस चीज़ का। लेकिन सरकार तो चाहती है कि सदन चले, क्योंकि सरकार सदन चलना बहुत ज़रूरी है, देश के हित में भी है और सरकार के हित में भी, क्योंकि बड़ा नुकसान होता है सदन ना चलने से, क्योंकि सदन चलता है तो पैसा खर्च होता है सरकार का, और, और सब डिपेंड करता है जनता के ऊपर, जनता का ही नुकसान है इसमें।
सर, 2024 का लोकसभा चुनाव पास है, एनडीए भी अपनी गठबंधन कर लिए लगभग 38 पार्टियों से, और हम विपक्ष की भी लगभग 26 पार्टियों से गठबंधन हो गया है, उसको लेकर क्या कहेंगे सर, गठबंधन में कितनी ताकत होगी?
देखिए, गठबंधन कोई नया नहीं हुआ इन लोगों का, पहले भी गठबंधन से 19 में भी ये लड़े थे, तब क्या स्थिति थी, और आज भी फिर गठबंधन हुआ है। पहली बात तो ये गठबंधन नहीं है, ठगबंधन है, क्योंकि सब लोग वही लोग हैं जो पहले थे चेहरे थे, वही आज चेहरे हैं और अपने अपने बचाने के लिए सब ये गठबंधन कर रहे हैं, क्योंकि कोई ईडी लगी है किसी के पीछे, कोई सीबीआई लगी है, कोई जांच चल रही है, तो सब इतने भी इन्होंने जो किया है पहले उसका चिट्ठा दबाने के लिए चाहते हैं कि सरकार बदले, लेकिन इनके कहने से ना कोई फर्क पड़ रहा है, क्योंकि माननीय मोदी जी ये देश के प्रधानमंत्री हैं और माननीय मोदी जी के नेतृत्व में जो सरकार चल रही है उसमें देश में बहुत बड़ा बदलाव आया है। तो जनता ने ठान लिया है और मान लिया है कि हम तीसरी बार भी देश के प्रधानमंत्री मोदी जी को बनाना है।
सर, 2024 का लोकसभा चुनाव पास में है, बस कुछ ही समय बचे हैं, उसमें BJP उत्तर प्रदेश में कितनी सीट लाएगी, क्या उम्मीद लगता है?
नहीं, देखिए, हमारे जो हमारा शीर्ष नेतृत्व है, उत्तर प्रदेश का हो चाहे हमारे देश का हो, उसने 80 सीटें हैं हमारे उत्तर प्रदेश में, 80 सीटें, 80 की 80 सीटें जीतने का लक्ष्य बनाया है और हम समझते हैं 80 की 80 सीटें उत्तर प्रदेश से माननीय योगी जी के और माननीय जो हमारे प्रदेश के जो हमारे मुखिया हैं माननीय भूपेंद्र जी हों चाहे हमारे डिप्टी सीएम हों, उनके नेतृत्व में और माननीय अमित शाह जी के, माननीय मोदी जी के नेतृत्व में हम ये 80 की 80 सीटें वहाँ से यूपी से निकाल कर माननीय मोदी जी को देंगे। और ये हमारा मतलब एक माहौल सा चेंज हो गया यूपी में, क्योंकि पहले तो जो इनकी अपनी सीटें थी, जो अपने जैसे मान लो रामपुर इनका गढ़ कहा जाता था, मैनपुरी इनका गढ़ होता था, आजमगढ़ इनका गढ़ था, आज वहीं इनका गढ़ नहीं रहा, क्योंकि रामपुर से मैं बैठा हूँ, आजमगढ़ से हमारे दिनेश निरहुआ जी हैं, बाकी एक दो सीटें और हैं इनके पास, वो भी छिन जाएंगी जैसे ही इनके हालात हैं, क्योंकि ये जनता के बीच में कभी नहीं गए, टॉयलेट की राजनीति करते रहते हैं, एसी में बैठे रहते हैं, लेकिन जनता के अगर कुछ पाने के लिए, जनता का दिल, दिल जीतने के लिए जनता के बीच में जाना पड़ता है, तभी जनता उनसे प्रभावित होकर उन्हें अपना समर्थन देती है। लेकिन हमारा कार्यकर्ता, हमारा नेता कोई भी हो, जनता के बीच में रह रहा है और जनता की समस्या को सुनकर उनके जो उनकी हैं वो निवारण कर रहा है। और मैं समझता हूँ जनता 2024 में माननीय मोदी जी के साथ देश की खड़ी है।
ये थे घनश्याम सिंह लोधी जी ने, जिन्होंने साफ तौर से कहा कि 2024 का जो लोकसभा चुनाव होगा वो काफी अहम होगा। प्रधानमंत्री narendra modi की संरक्षण में फिर से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी। Shivam Pandey, TNP news, Delhi.